तो जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था कियानमे को अब एक चीज़ समझ में आती है कि भाई वांगलिंग बैटल तो है इसका मतलब अलग लेवल पे, पर ये जो स्कीम करता है, जो योजनाएं बनाता है, वो और भी अलग लेवल पे है। अब आगे फिलहाल यहाँ पर एक सराय के अंदर, मतलब एक रेस्टोरेंट समझ सकते हो, उसमें थर्ड फ्लोर से बाकी लोगों को हटा दिया जाता है और वहां पर बस दो ही लोग बसते हैं, वांगलिंग और ली कियान में। उसके अलावा जो एल्डर्स थे बस वो लोग रहते हैं। कहीं शाम में शायद एक video आ जाए, क्योंकि अभी तो मैं रात में सोया भी नहीं हूँ। इंडिया जीत गई है और थोड़ा इमोशनल माहौल भी है। तो आगे बढ़ते हैं। तो फिलहाल यहाँ पर जो एल्डर्स में से एक थे, वो जो बंदा था यांग यू, उसके एक अंकल मास्टर थे, और दूसरा जो बंदा था उसका चेहरा एकदम लाल था और ये अपने को इंट्रोड्यूस करता है कि फेलो कल्टीवेटर वांग, मैं रैंक सिक्स के डेविल कलेक्शन सेक्ट का एल्डर टांग लिहाई हूँ। और दूसरे का नाम वू किंग था, वो भी डेविल कलेक्शन सेक्ट का ही था। दोनों का पावर लेवल निर्वाणा शैटर के अर्ली फेज में था। फिलहाल कियानमे को तो ये दोनों पहचानते थे, मतलब कौन नहीं जानता था इसे, लेकिन क्योंकि इसने बालों के रंग बदल लिए थे तो ये भी अपनी शांत रहती है। और टांग लिहाई बोलते हैं कि आज मैं थोड़ा रेकलेस था, उम्मीद है आप मुझे कुछ बोलोगे नहीं। और फिलहाल ये वाइन ऑफर करते हैं। लिहाई फिर से स्माइल करते हैं कि मैंने सुना, मेरा मतलब डिसाइपल जाओयू बता रहा था कि फेलो कल्टीवेटर लू, आपके जो स्पेल्स है, क्योंकि इसका नाम लू जिहाओ भी है ना, बहुत अमेजिंग है, तो मैं आपका दोस्त बनना चाहता हूँ। वांगलिंग भी कहता मुझे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं डेविल कलेक्शन सेक्ट के साथ अच्छे रिलेशन चाहूंगा। टांगली इस समय थोड़ा चिंतित था, बात तो करते पर इसका पर्पस कुछ और था। एक तो इसे ली कियानमे से भी थोड़ा सा एक अलग फीलिंग आ रही थी, पर वू किंग से रहा नहीं जाता है। ये अपने वाइन वाले कप को ऐसा टेबल पे मारता है और कहता है कि मैं ऐसा गोल गोल जलेबी बना के बातें तो नहीं कर पाऊंगा, मैं बस एक ही चीज पूछना चाहूंगा, क्या आप हमारे एक्सटर्नल एल्डर बनना चाहेंगे? और नहीं भी बने तो मैं मतलब ऐसे फ्रेंड्स तो रह सकते हैं, फेलो कल्टीवेटर टाइप। वूकिंग भी बोलते हैं कि हाँ यार मुझे भी वही बोलना था। वांगलिंग भी अब इनसे कहते हैं कि मैं इसका आंसर दे सकता हूँ, बट पेंगलाई से जाने से पहले जरूर दे दूंगा। टांगली हाई भी स्माइल करते हैं जब भी आपकी इच्छा लगे। और इसके बाद वांगलिंग कियानमे के साथ यहाँ से निकल जाता है। अब इसके जाने के बाद वो जो रेड फेस कल्टीवेटर थे, यानी कि शायद वू किंग, वो बोलते हैं कि यार इस बंदे का कल्टीवेशन बहुत स्ट्रेंज है। लिहाई भी सेम बात कहता है, हाँ यार एक तो ये बंदा बहुत चौकन्ना है और शक हमेशा रखता है और अलग ही बुद्धि मतलब इसकी है, रूथलेस भी है और डिसिसिव भी है। पर तभी अचानक से यहाँ पर एक वाइट फिगर वाले बंदे प्रकट होते हैं जिन्होंने डाउइश रोब पहना था और ये बोलते हैं मुझे नहीं लगता कि वो मुझे देख पाया था, मतलब क्योंकि शायद ये इनविजिबल थे। पर टांगली ही कहता है अगर देख भी लिया होगा तो शायद उस ली कियानमे ने बताया होगा, मेरे हिसाब से वो नहीं देख सकता। वोकिंग बोलता है क्या ये वही बंदा है? अब ये जो मिडिल एज मैन आया था ये बोलता है अगर उसने देख लिया तो वो वही है और नहीं देखा है तो वो नहीं है। और ये बोलता है कि कुछ भी हो जाए इस बंदे के टच में मत आना ज़्यादा, ये बहुत डेंजरस है, हम इस मैटर्स के बीच में नहीं पड़ सकते, हमें बस जेड और पिल रेसिपी चाहिए। तो यहाँ पर बहुत सारे शहर थे और हर एक शहर का अपना मार्केट था। वांगलिंग कुछ दिन बिताता है और फिर कियानमे से विदा ले लेता है और कुछ एक नए जगह पे आसपास में जो शहर थे वहां पर घूम रहा था। अब कियान में इसके साथ नहीं थी तो वांगलिंग का मेन मकसद था स्टार मैप्स को ढूंढना। और उस समय, उस दिन उसने देखा था कि वहां पर एक कल्टीवेटर छिपा हुआ था। मतलब इन लोगों को लग रहा था कि वांगलिंग देख नहीं पाया था, बट वांगलिंग ने फील कर लिया था। और वो एक्सप्रेशन देता ही नहीं, मतलब फील करने के बाद भी उस तरफ देखता नहीं कि मैंने किसी को देखा है। और ये बोलता है, मतलब शायद इन लोगों को शंका हो चुका है उस पेल और जेड के बारे में। इधर कुछ दिन और बीतते हैं, वांगलिंग कुछ एक मैप्स खरीदता है, बट इसे उतना वो सेटिस्फाइंग नहीं लगता है। इसके पास टोटल छह मैप्स थे और इन्हें ये ऐसा देख रहा था, ऑब्जर्व कर रहा था, अपने कमरे में था। तभी नॉक नॉक की आवाज आती है और ये बोलता है फाइनली वो आ ही गया। और यहाँ पर एक मिडिल एज्ड मैन प्रकट होता है जो कि दिखने में काफी बरली थे और ऑरा काफी हीरोइक लग रही थी। और ये बंदा बोलता है कि सीनियर मेरे टीचर ओयांग लॉन्ग ने आपको इन्वाइट किया है। और फिलहाल वांगलिंग इसके साथ निकल जाता है। ये जो शहर थे यहाँ पर, ये हवा के बीच में मानो तैर रहे थे, मतलब जमीन जो थी हवा के ऊपर थी। तो फिलहाल एक सेंटर स्टोन पर वांगलिंग पहुंचता है और एक लोकेशन पर जाने के बाद वो बंदा बोलता है कि सीनियर यहाँ से आपको आगे खुद जाना पड़ेगा, मैं नहीं जा सकता। और वांगलिंग जैसे एंटर करता है, अंदर से एक हंसी की आवाज आती है, यह था ओयांग लॉन्ग। और अब ये ओल्ड मैन वांगलिंग से बोलता है मैं तुम्हें एक जगह पे लेके चलता हूँ जहां पर हम एक्सचेंज करेंगे, वहां पे मजा भी आएगा। अगर आपको गैम्बल वगैरह का शौक है तो आप लंबा जीत सकते हो। हालांकि वांगलिंग इसके साथ था, बट इसका डिवाइन सेंस फैल गया था। और ये एक पवेलियन में पहुंचते हैं जहां पर एक बैटल भी इसे देखने को मिलता है। दो स्पिरिचुअल बीस्ट जो कि हजार हजार फीट के होंगे एक दूसरे से बैटल कर रहे थे, जहां से एक रास्ते से गुजर रहे थे और ये धीरे धीरे अंत की तरफ बढ़ते हैं। और ओयांग लॉन्ग बताता है कि यहाँ पर आगे में एक ऑक्शन है जो कि इसके अंकल मास्टर हैंडल कर रहे हैं, जो कि प्राइवेट ऑक्शन है, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो चल सकते हो। और इस दौरान ओयांग लॉन्ग इससे पूछता है कि आप मेरे एक डाउट को रिजॉल्व कर सकते हो। वांगलिंग हाँ में सर हिलाता है। अब ये बंदा पूछता है कि आपको मेरे आइडेंटिटी का पता कैसे चला। मतलब वांगलिंग ने इसे डायरेक्टली कहा था कि आपके पास और ओरिजिन क्रिस्टल्स होंगे तो मुझे चाहिए, उस समय जब ये मार्केट में मिला था बैटल के दौरान। अब ये बात सुनकर वांगलिंग स्माइल करता है, बट वांगलिंग इसे पूरा जवाब नहीं देता है, मतलब ऐसा टॉपिक को घुमा देता है। और लॉन्ग, हम इसे लॉन्ग ही बोलेंगे, इससे वाइप फोर्स तो जवाब निकलवा नहीं सकता था। तो फिलहाल यहाँ पर रिस्ट्रिक्शंस यूज करके ये उस प्राइवेट प्लेस में पहुंच जाते हैं जो कि बेसिकली एक हॉल था जहां पर कुछ एक कल्टीवेटर्स बैठे हुए थे, मतलब सात कल्टीवेटर्स तो दिखाई देते हैं। जैसे वांगलिंग यहाँ पर पहुंचता है ये सभी वांगलिंग की तरफ देखते हैं, खास करके इनमें से जो कि पहले चौंक जाता है फिर एक स्माइल देता है। और यहाँ पर सबसे बड़ी बात, वो किंग भी आए हुए थे, साथ में एक सिल्वर बालों वाला बंदा था जिसका पावर लेवल निर्वाणा शटर के मिड फेज में था। एक और बंदा था जो कि यंग काफी दिख रहा था और वांगलिंग की तरफ इंटरेस्ट के साथ देखता है। एक वुमेन भी इसके बगल में बैठी थी, दिखने में ठीक ठाक सुंदर थी, मतलब एक बार वांगलिंग की तरफ देखती है फिर कोई इंटरेस्ट वगैरह दिखाती नहीं है। थोड़ी दूर पर एक ओल्ड मैन बैठे हुए थे जिनके चेहरे पर कई सारे स्कार्स थे, हाथों में एक अंगूठी पहना था, जिसे ये लगातार ऐसा गोल गोल घुमा रहे थे। थोड़ी दूर पर एक और ओल्ड मैन थे, जिनके हाथ मानो बाज के पंजों के समान थे। आखिरी जो एक और थे पर्सन, वो एक ओल्ड वुमेन थी और ये भी वांगलिंग को एकदम कोल्ड लुक के साथ देखती है। अब फिलहाल जो वो लॉन्ग के अंकल मास्टर थे, यानी कि एशियन पाइन, वो खड़े होते हैं और यहाँ पर इंट्रोड्यूस करते हैं और जेट्स यहाँ पर पास करते हैं हर एक बंदे के पास। ऑक्शन में क्या क्या है, मतलब उस जेड में आप देख सकते हो, जिसमें बहुत सारे फियर्स बीस्ट थे। अब वांगलिंग इसमें से एक बीस्ट चूज करता है जिसको विंड क्लाउड कहा जाता है और बोलता है कि सौ सेलेस्टियल जेट्स के बदले इसे चाहिए। पर इस दौरान ओल्ड मैन जो थे वो अपने तीन आइटम्स निकालते हैं, बोलते देखते जजमेंट किसका सही है। एक फ्लाइंग स्वॉर्ड, दूसरा आइटम एक ब्रोकन आर्मर था, तीसरा आइटम एक पिल था। पहले को ब्लड क्रिस्टल स्वॉर्ड कहा जाता है और ये बताते हैं कि मैंने इससे रैंक एट के हजार बिस्ट मारे हैं और उनके ब्लड से इसे रिफाइन किया है। और बताते हैं कि जो मेरे सीनियर डाओ ये है उन्होंने इसे इनलाइटन भी किया है, मतलब इसका पावर और बढ़ा दिया है। जो सेकंड आइटम है वो बोलते हैं कि ये स्पेल्स का कलेक्शन है, बट ये ब्रोकन हो चुका है, तो इसे कल्टीवेट करना इंपॉसिबल टाइप है। तीसरा आइटम वो आपको खुद समझना पड़ेगा, इसके बदले में मुझे सेलेस्टियल जेट्स चाहिए, इतना ही ये ओल्ड मैन कहते हैं। ये जो वुमेन थी वो ये ब्लड क्रिस्टल को खरीद लेती है। फ्रैगमेंट के बारे में कोई कुछ बोलता नहीं है, तो वांगलिंग उसे देखता है, उसके अंदर में जो स्पेल्स है उससे फर्क नहीं पड़ता है, ये बस मटेरियल को देखना चाहता था। फिलहाल जो पिल था उसे एक ओल्ड मैन देख रहे थे और बोलते कि मास्टर एशन पाइन, इसके लिए मैं आपको 500 सेलेस्टियल जेट्स दूंगा। और ये जो आर्मर था इसके लिए वांगलिंग 100 सेलेस्टियल जेट्स बोलता है। और एशन पाइन कहते हैं शायद लगता है आप इसे पहचान सकते हो, तो मैं आपको ये गिफ्ट कर दूंगा। और वांगलिंग फिलहाल इस चीज को रख लेता है। और जो ओल्ड मैन थे जिन्होंने पिल के बारे में बोला था, तो इन्हें आप समझ में आता है ये जो पिल था वो केओटिक ओरिजिन पिल था, जो कि निर्वाणा शैटर लेवल के बंदों को भी इंजर्ड कर सकता है। लेकिन बोलते हैं यार एक से क्या ही होगा। और ये ओल्ड मैन इस दौरान दो आइटम्स निकालते हैं, जिसमें से एक रेड फेदर था, लाल पंख, और दूसरा एक खोपड़ी थी जो कि फॉग में ढकी हुई थी। वांगलिंग जब उस फेदर को देखता है शॉक्ड तो होता है, बट अपने इमोशंस को दबा लेता है। और फिलहाल यहाँ पर ये बताते हैं कि जो पहला चीज़ है, जो पंख है, वो वर्मिलियन बर्ड का है शायद, ये रियल है कि नहीं, लेकिन इसकी फायर एनर्जी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। और सेकंड आइटम, उसका इंट्रोडक्शन क्या ही देना, ये सेमी फॉग रैंक का ट्वेल्व रैंक का बीस्ट है। और ये बोलते हैं कि यार मैं इसको दे दूंगा किसी को भी, लेकिन मुझे एक्सचेंज में कुछ भी चाहिए जो मुझे पसंद आ जाए। वुकिंग देखकर कहते हैं लेकिन यार वो जो बीस्ट है वो तो उसका तो आधा ही है हिस्सा, और अगर पूरा होता तो सोचो रैंक ट्वेल्व का कितनी बड़ी बात थी। फिलहाल एशियन पाइन उस ओल्ड मैन को जो कि ये सामान अपना निकाला था एक्सचेंज के लिए, उसे कुछ कहते हैं और वो मान जाता है। फिलहाल ये चीज़ कोई खरीद नहीं रहा था। तभी जो ओल्ड वुमेन थी वो अचानक से इसे कुछ देती है और बोलती है कि मैं रैंक सिक्स का मैप भी दे दूंगी। बट ये ओल्ड मैन कहता है नहीं चाहिए मुझे तुम्हारा स्टार मैप, मुझे दस हज़ार सेलेस्टियल जेट्स दे दो। इस लेडी को स्पिरिट बीस्ट चाहिए था। वांगलिंग यहाँ पर लगाता है दिमाग कि मुझे वो स्टार मैप चाहिए, दस हज़ार सेलेस्टियल जेट्स मैं दे दूंगा। ओल्ड मैन इसकी तरफ देखती है, वुमेन सॉरी, और वांगलिंग को दे देती है। वांगलिंग भी बदले में इसे दस हज़ार जेट्स दे देता है अपना।
और ये लेडी उससे वो जो वो जो दूसरा बंदा था जिसे दस हज़ार जेट्स चाहिए थे, उसे देकर के उस चीज़ को खरीद लेती है। वर्मिलियन बर्ड का जो फेदर था उसके लिए वोकिंग ऑफर करते हैं पाँच हज़ार सेलेस्टियल जेट्स, पर जो एक यंग वुमेन यहाँ पर आई थी वो उसका दाम बढ़ा के आठ हज़ार कर देती है। वांगलिंग भी फाइनली बोलता है कि दस हज़ार सेलेस्टियल जेट्स। अब जो यंग स्कॉलर था उस लेडी के बगल में, वो भी वांगलिंग की तरफ देखता है कि यार इसके पास इतने सारे जेट्स हैं। वो जो ओल्ड मैन थे जिनके चेहरे पर स्कार्स थे, जख्म थे, वो एक फेक स्माइल के साथ बोलते हैं कि तेरह हजार, वो किंग पंद्रह हजार कर देते हैं। और बस ये देखना चाहते थे कि वांगलिंग के पास कितने सारे सेलेस्टियल जेट्स थे। अब जो ये वुमेन थी, वो जो बंदा इस चीज को बेच रहा था, उसे मतलब डिवाइन मैसेज भेजती है। और फिर वो बंदा इस लेडी की तरफ देखता है कि सीक्रेटली मुझे ऑफर मत भेजो भाई, ये ऑक्शन है, जिस जो भी ज़्यादा प्राइस देगा उसे ये मिल जाएगा। अब लेडी को थोड़ा गुस्सा तो आता है, बट ये बोलती है बीस हज़ार। वांगलिंग शांत था और बोलता है तीस हज़ार। लोग अब शांत होने लगते हैं कि यार ये बंदा कौन है, बहुत पावरफुल होगा। तीस हज़ार सेलेस्टियल जेट्स मतलब क्लाउड सी स्टार सिस्टम में वैसे भी ये काफ़ी कम थे। और वो जो ओल्ड मैन थे जिनके चेहरे पर कुछ खरोचों के निशान थे, वो भी वांगलिंग की तरफ देखते हैं और अब बिड नहीं लगाते हैं। और ये जो यंग स्कॉलर था ये वांगलिंग को थोड़ा और इंटरेस्ट के साथ देखता है। इसे एक चीज़ तो समझ में आता है कि यार ये जब वांगलिंग एंटर किया था कि इसका पावर लेवल निर्वाणा सैडर पे तो नहीं है, लेकिन इतने कल्टीवेटर्स के सामने भी ये बंदा शांत था। और जो ओल्ड वुमेन थी जिससे वांगलिंग ने अभी मैप खरीदा था, वो वांगलिंग की तरफ देखकर कुछ सोच रही थी। एशन पाइन अभी भी स्माइल करते हैं क्योंकि इन्हें पता था ओयांग लोंग के इनका भतीजा है, तो उसने बताया ही था, वांगलिंग ने इसे पहले डिपॉजिट दिया था। अब इस दौरान जो वोकिंग रहते हैं वो दाम बढ़ा देते हैं और वांगलिंग की तरफ देखकर कहते हैं कि फेलो कल्टीवेटर लू, ऐसा नहीं कि मैं आपसे कंपटीशन कर रहा हूँ, बट मुझे भी आइटम पसंद है, और ये पैंतीस हज़ार कर देते हैं। वांगलिंग चालीस हज़ार करता है, वोकिंग पैंतालीस हज़ार करते हैं, वांगलिंग पचास, वोकिंग पचपन करते हैं। बाकी लोग क्योंकि बहुत पुराने थे तो वो समझ रहे थे कि वांगलिंग के साथ खेल रहा है। एशियन पाइन भी अब थोड़े से मतलब उनको लगता है यार ज़्यादा हो रहा है। वांगलिंग को अब गुस्सा आता है क्योंकि कल्टीवेटर वो आप मेरे साथ अंत तक कॉम्पिटिशन करना ही चाहते हो, बट ये स्माइल दिखाता है चेहरे पर और इनकी तरफ देखता है और कहता है जब आपको चाहिए ही तो आप ही ले लो। वांगलिंग आंखें तो बंद करता है बट इसका किलिंग इंटेंट जाग रहा था। और वुकिंग कहते हैं मुझे जिताने के लिए शुक्रिया। तो ऑक्शन फाइनली खत्म हो जाता है, सभी लोग यहाँ से निकल रहे थे और वुकिंग जाते जाते भी स्माइल कर रहा था। फिलहाल यहाँ पर बस वांगलिंग और मास्टर एशन पाइन बसते हैं और लॉन्ग भी यहाँ से निकल जाते क्योंकि उन्हें कुछ और काम थे। और ये वांगलिंग से एशन पाइन कहते हैं कि यार वुकिंग को मैंने पहली बार इन्वाइट किया था, मुझे नहीं लगा था कि ये ऐसे कुछ हरकतें करेगा। वांगलिंग अभी भी शांत था कि अरे कोई दिक्कत नहीं है। और एशन पाइन कहते हैं कि जब यहाँ पूरे सिटी का मतलब बहुत सारे शहर एक साथ मिल के या ट्रेजर के काम चलते तो खत्म हो जाएगा, तो मैं आपको भेज दूंगा, वुकिंग आपको परेशान भी नहीं कर पाएगा। और फाइनली इनका सीरियस टॉक होता है कि मैंने सुना था आपको पाँच हज़ार ओरिजिन क्रिस्टल्स चाहिए थे, क्या वो सही है? वांगलिंग बस हाँ में सर हिलाता है। एशन पाइन अपने स्टोरेज स्पेस को खोलते हैं, उसके अंदर से एक स्टोरेज बैग निकालते हैं और वांगलिंग की तरफ फेंकते हैं और सच में वहां पर उसके अंदर में मतलब पाँच हज़ार ओरिजिन क्रिस्टल्स थे। क्लाउड सी में काफ़ी रेयर माने जाते हैं, तो मास्टर एशन पाइन के पास कैसे आए होंगे पता नहीं।
वांगलिंग भी अपना स्टोरेज बैग खोलता है, स्पेस के अंदर से एक बैग निकालता है जिसमें इसने पहले से सेलेस्टियल जेट्स रखे हुए थे और ये एशियन पाइन की तरफ फेंक देता है। एशियन पाइन भी स्माइल करते हैं और वांगलिंग इनसे पूछता है कि आपके पास और वो केओटिक ओरिजिन पिल्स होंगे? बट एशियन पाइन मना कर देते कि यार मेरे को नौ मिले थे, एक मैंने भी दे दिया, आठ है मेरे पास, बट मुझे उनका काम है। और वांगलिंग भी अब यहाँ से चला जाता है। बट एशियन पाइन फाइनली बोलते हैं कि मेरे ओरिजिन क्रिस्टल ऐसे नहीं कि इतना आसानी से कोई लेके चला जाए। और वांगलिंग को समझ में तो आ गया था कि एशियन पाइन का भी जो इंटेंशन है वो सही नहीं है। और वांगलिंग बोलता है अगर वो ये सोच रहा है कि उसके अंदर ये एविल इंटेंशन है तो वो मुझे नहीं जानता है कि मैं उससे भी बड़ा विशियस हूँ। पाँच हज़ार ओरिजिन क्रिस्टल से मैं अपने उस बीस्ट को नरिश नहीं कर पाऊंगा जो म्यूटेटेड बीस्ट ये बना रहा था। क्योंकि वांगलिंग का प्लान क्या था कि ये म्यूटेटेड बीस्ट को बनाना चाहता था जब ये विंड सेलेस्टियल रियल में जाए जहां पर मॉस्किटो बीस्ट है तो वहां पर ये खुद की रक्षा कर पाए। फिलहाल ये लॉन्ग से मिलता है और फिर यहाँ से निकल जाता है। पर तभी बीच में एक लेडी से मिलती है, वही ओल्ड वुमेन। ये वांगलिंग को एक दूसरा मैप देती है कि वो वाला मैंने जो मैप दिया था उसमें एरर है, वुकिंग से सावधान रहना, और ये निकल जाती है। वांगलिंग इसे रखता है और तभी इसका एक्सप्रेशन चेंज हो जाता है और इसे समझ में आता है कि कल्टीवेशन के वर्ल्ड में आप खुद को छिपा करके ज़्यादा देर नहीं रख सकते, जितना स्ट्रांग दिखाओगे उतना सही है और मुझे वही करना पड़ेगा जो मैं करता हूँ। और वांगलिंग कहता है वोकिंग क्योंकि तुम मरना ही चाहते हो तो ठीक है फिर मैं उसे पूरा ही कर देता हूँ। वांगलिंग वेस्ट की तरफ बढ़ता है और जैसे ये निकलता है यहाँ से इसके पीछे एक लाइट बढ़ती है, वो था वोकिंग। और वोकिंग जब निकलता है तो लोग फील कर लेते हैं। और ये जो लेडी थी ओल्ड वुमेन, वो बोलती यार ये सही तो नहीं है बट क्या ही कर सकते हैं। इधर सिटी के ईस्टर्न पार्ट में एशियन पाइन को दिखाया जाता है। ये अभी भी कुछ सोच रहे थे कि अगर मैं वहां पर फिर से जाऊं इतने सारे सेलेस्टियल जेट्स के साथ तो शायद मैं सफल हो सकता हूँ। तभी अचानक से एक ऑरा फील करते हैं और देख सकते थे स्पेस को चीरते हुए कि वो किंग उस तरह बढ़ रहा है और ये सोचते हैं कि वो किंग का लालच बढ़ते जा रहा है, ये निर्वाणा शैटर में पहुंच चुका है लेकिन इसका लालच कम होने का नाम नहीं ले रहा। और इसने एशियन पाइन ने इसलिए इसे इनवाइट किया था क्योंकि इसे पहले से पता था कि लू जिहाओ यानी कि अपना वांगलिंग और डेविल कलेक्शन सेक्ट में कुछ पंगा है, तो जब इनका बैटल होगा तो ये वैसे भी इंजर्ड हो जाएंगे और मैं इसका फायदा उठा लूंगा। इधर इसी शहर में एक रेस्टोरेंट के फोर्थ फ्लोर पर एक मैन और एक वुमेन बैठे थे। ये वही यंग स्कॉलर और ब्यूटीफुल वुमेन थी। और ये वुमेन कहती कि यार वो जो कल्टीवेटर है उसने ज़्यादा लंबे समय से कल्टीवेट नहीं किया, उसने अपने बहुत सारे ट्रेजर्स दिखा दिए, इसीलिए मारा जाएगा, what a pity. But जो बंदा था वो बोलता मुझे ऐसा नहीं लगता, उसका उस बंदे का कल्टीवेशन लेवल वुकिंग से नीचे है, लेकिन उसे पता है कि वो क्या कर रहा है। वो फिर भी मेन सिटी से बाहर निकला है, मतलब उसके पास प्लान होगा। स्कॉलर वाला बंदा स्माइल करता है कि रिजल्ट आने दो, पता चल जाएगा। और सबकी नजरें अब इस बैटल पे थी। इधर उस ओल्ड मैन को जिसके चेहरे पर जख्म थे उसे दिखाया जाता है कि मैं इस जगह पर तो आता ही नहीं, अब एशियन पाइन ने बोला था इसलिए मैं आया था, देखते हैं क्या होता है। मतलब ये बंदा स्ट्रांग है फिर भी छोटे को बुली कर रहा है, ये बंदा सुधरेगा नहीं। वो किंग तुम यार।
इधर टांगली हाई वगैरह को भी दिखाया जाता है कि यार ये वुकिंग तो पहले निकल गया और ये वुकिंग को रोकता भी नहीं है, बट सोचता है कि यार सर ने बोला था कि उस बंदे से पंगा मत लेना, लेकिन वुकिंग ओ वुकिंग तुम हमेशा से ऐसा ही करते हो। और वो जो मिडिल एज मैन था जो कि बीच में गायब हुआ था जब वांगलिंग इससे मिला था, वो भी यहीं पर था और बोलता है यार ये वुकिंग इतना रेकलेस क्यों है, और ये फिलहाल निकलता है यहाँ से। और भी यहाँ पर बहुत सारे पावरफुल लोग थे तो वो भी फिलहाल इस बैटल को ऑब्जर्व करने लगते हैं, मतलब सबका ध्यान उस तरफ जा चुका था। कियानमे जो थी वो ईस्टर्न पार्ट में नहीं थी, बल्कि एक टावर के पीक पर खड़ी थी और इसके आसपास हवा के झोंके चल रहे थे, इसकी आंखों में चमक था और ये भी वेस्ट डायरेक्शन में ही देखती है। वांगलिंग तेजी से आगे जा रहा था और इसके पीछे एक शैडो इसे फॉलो कर रहा था, वो किंग। और वांगलिंग का भी इरादा एक ही था कि इससे तो मारूंगा और डेविल कलेक्शन सेक्ट को समझ में आ जाएगा कि मैं क्या चीज हूं। और वांगलिंग फाइनली पलटता है, मतलब जो ये ट्रैवल कर रहा था ये रुक जाता है, पलट के देखता है वुकिंग की तरफ और वुकिंग भी तुरंत ही एक पावरफुल अटैक लॉन्च कर देता है और बोलता है जूनियर मुझे ब्लेम मत करना, तुमने मेरे एक जूनियर को हर्ट किया था तो तुम्हें मरना पड़ेगा और मैं तुम्हारे ओरिजिन सोल से फिर एक पिल रिफाइन करूंगा। ये जो अटैक था एक माउंटेन टाइप अटैक था जो कि वांगलिंग से बस अब पांच फीट की दूरी पे था। वांगलिंग इस पर एक पंच मारता है और कहता है बहुत कमजोर है तुम्हारा अटैक। वुकिंग चौंक जाता है और एक सीलिंग टेक्निक बनाता है। अब यहाँ पर ब्लैक विंड और व्हाइट विंड ऐसा मर्ज होने लगते हैं, एक वर्टेक्स बनता है जिसे ये बोलता है power to uproot the heavens, और आसपास के जो पांच हजार किलोमीटर की ओरिजिन एनर्जी थी वो इसमें मर्ज होने लगती है। वांगलिंग आंखें बंद करता है, फिर खोलता है और जो किलिंग इंटेंट था वो बाप लेवल पे था, अलग ही लेवल पे था। और ये बोलता है वो किंग तुम्हारा मृत्यु आ चुका है। और वांगलिंग अपने राइट पाम को आगे बढ़ाता है और आसपास में जो ऑरा इकट्ठी हो रही थी वो केओटिक होने लगती है और दो फिंगर से अपने राइट हैंड को टच करता है और वांगलिंग के कंट्रोल में दस हजार किलोमीटर की ऑरा आ जाती है। और अब उस बंदे का अटैक यानी वोकिंग का अटैक और वांगलिंग का अटैक एक दूसरे से टकराते हैं। वांगलिंग रुकता नहीं है, दोनों अटैक कोलाइड कर रहे थे। इसका जो लेफ्ट हैंड था जो कि इसके राइट हैंड पर फोकस कर रहा था ये और बढ़ता है और पचास हजार किलोमीटर की ऑरा वोकिंग के स्पेल को काउंटर करने लगती है। और वांगलिंग थर्ड फिंगर को, पहले दो फिंगर यूज कर रहा था पाम अटैक पर, अब थर्ड फिंगर को यूज करता है अपने लेफ्ट हैंड का राइट हैंड को टच करने के लिए। पावर काफी बढ़ जाता है और वुकिंग का जो अटैक था उसे खत्म करने लगता है, तबाह करने लगता है। वुकिंग को समझ में नहीं आता और अब इसे लाइफ और डेथ की ऑरा फील होती है। ये बहुत सारे ट्रेजर्स निकालने लगता है। ये जो टेक्निक वांगलिंग ने भी यूज किया था ये मास्टर लूफू का टेक्निक था, जब वो टाउसे से फाइट कर रहे थे, टाउसेन से, तब उन्होंने यूज किया था एंशिएंट गॉड लैंड में, कुछ दिन पहले की ही बात है। और ये जो अटैक था ये ब्लैक पाम टाइप अटैक था, वोकिंग के चेस्ट से टकराता है, इसके बहुत सारे ट्रेजर्स एक्सप्लोड कर जाते हैं। वोकिंग पीछे जाके गिरता है और ये बोलता है तुम तुम निर्वाणा क्लिंजर कल्टीवेटर हो ही नहीं सकते। अब वांगलिंग रुकता नहीं, बोलता है वो किंग मैं तुम्हें अच्छे से तो विदा नहीं कर पाऊंगा, और एक पाम अटैक फिर से बनाता है। और ये जो अटैक था ये रेन सेलेस्टियल रियल में जो वांगलिंग ने देखा था, जिससे इसने कई लोगों को डराया था, बट ये यूज नहीं कर पाता था, जैसे रेड बटरफ्लाई को, फिर डेमन जनरल मोल को भी इसने डराया था। आज ये फिर से उस अटैक को यूज किया था और जैसे अटैक बनता है, इसने सेम अटैक को लिंग टियानहो को भी दिखाया था सेलेस्टियल केव के आठवें फ्लोर पर। जब एक वो बीस्ट पर या किसी पर इसने अटैक किया था, तब ये उस टेक्निक को धीरे धीरे समझ रहा था। और पर्पल डाओ सेक्ट के जो लोग भाग रहे थे उस समय भी इसने इस टेक्निक को यूज किया था। इसे इसका नाम नहीं पता था, पर जैसे इस टेक्निक को ये रिवील करता है, लोग हक्के पक्के रह जाते, क्योंकि इस टेक्निक का नाम था वॉर स्पिरिट प्रिंट। या रैंक नाइन के जो गॉड सेक्ट है वॉर स्पिरिट प्रिंट को यूज करते हैं, तो लोग एकदम मतलब अवाक हो जाते हैं कि क्या ये बंदा गॉड सेक्ट का है, रैंक नाइन के गॉड सेक्ट का है। और वुकिंग को तो अब समझ में नहीं आता है, उसे समझ में आ चुका था कि अब ये जाने वाला है, चाहे ये निर्वाणा शैटर का भी कल्टीवेटर है, बट ये जो वॉर गॉड स्प्रिंट है वो अलग लेवल पे है, ये भागने लगता है, बट ये अटैक बहुत पावरफुल था। वुकिंग एकदम ब्लड के समान एक्सप्लोड कर जाता है, तो इसका ओरिजिन सोल भी नहीं भाग पाता है, ये मर चुका था। और जैसे मरता है, वुकिंग ने जहां पर अपने स्टोरेज स्पेस को खोला था ट्रेजर्स निकालने के लिए, वो बंद ही हो रहे थे, मतलब थोड़े समय के लिए आप उसे खोल सकते हो। तो वांगलिंग उसे खोल लेता है। इस टेक्निक को इसने कुछ समय पहले सीखा था कि देखो अगर निर्वाणा शैटरर या निर्वाणा क्लिंजर के बंदों को आप मार रहे हो तो उनसे जानबूझ के उनके ट्रेजर्स यूज कराओ ताकि वो स्टोरेज स्पेस को खुले, तो आपको मौका मिल जाता है उनके अंदर के ट्रेजर्स को निकालने का, नहीं तो एक बार वो मर गए तो स्पेस वो गायब हो जाएगा। बट ये जो वांगलिंग का ये पाम अटैक था, ये आगे बढ़ते रहता है और काफी आगे तक जाता है, पहाड़ों को ऐसा कोलैप्स करवाते जाता है, और लास्ट में जहां पर इसकी ऑरा खत्म होती है वहां पर एक छाप बन जाता है वॉर स्पिरिट का, मतलब पांच उंगलियों का निशान। और पेंगलाई के जितने भी कल्टीवेटर्स थे सबकी फट चुकी थी, क्योंकि जो वांगलिंग का ये पाम अटैक था ये उस जगह पे पहुंच जाता है जहां पर पेंगलाई का फॉरबिडन एरिया था। वांगलिंग खुद शॉक्ड था इस पावर को देख करके कि यार इसका इतना खतरनाक पावर है। रेन सेलेस्टियल रियल में इसने देखा था तो इसे लगा था कि पावरफुल तो होगा, बट इस लेवल पे एशन पाइन की भी हालत खराब थी। अच्छा हुआ कि मैं गया नहीं, ये सोचने लगते ये बंदा है कौन। आधी सिटी डिस्ट्रॉय हो चुकी थी वांगलिंग के इस पाम अटैक से, और जो स्कॉलर थे और वो ब्यूटीफुल वुमेन वो भी यही देख रहे थे कि भाई इस बंदे को छुआ नहीं जा सकता। और ये जो स्कॉलर था इसकी आंखों में एक अलग चमक था, बट ये फिर भी शॉक्ड था। वो जो ओल्ड मैन थे जिनके चेहरे पर जख्म थे, इन्होंने देखा क्या था इन्हें खुद समझ में नहीं आता है कि यार ये बंदा गॉड सेक्ट से है। और ये वॉर गॉड स्पिरिट जैसा कि इसका नाम है, सच में काफ़ी स्केरी चीज़ है। और वो जो एक और एल्डर थे जो कि वांगलिंग को मारना चाहते थे, जिन्होंने वो फेदर वगैरह का ट्रेडिंग किया था, ये भी वांगलिंग को मारना चाहते थे और ये खुशी फील करते कि मैं पहले नहीं गया, अच्छा हुआ मैं बच गया। और ये जो लेडी थी जिन्होंने वांगलिंग को स्टार मैप दिया था, वो उस निशान को देख रही थी वॉर प्रिंट के, पता नहीं क्या सोच रही थी। सबसे ज्यादा शॉक्ड टांगली हाई था। इधर वांगलिंग, क्योंकि इसके कपड़े पर थोड़े धूल लग गए थे तो उन्हें थोड़ा ऐसा हाथ से मार के साफ कर रहा था। आगे बढ़ता है और इसे ज्यादा दूरी पर नहीं, एक चेहरा पीला पड़ा हुआ था, एक मिडिल एज्ड मैन इसे छिपते हुए दिखाई देते हैं और ये बोलता है आप लेट हो थोड़ा। और ये बंदा तुरंत ही बोलता है डेविल कलेक्शन सेक्ट का शैंकी फेलो कल्टीवेटर को ग्रीट करता है। वांगलिंग कुछ बोलता नहीं, बस इसे कोल्डली देखता है। ये बंदा निर्वाणा शटर के मिड फेज में था और ये वही था जो कि छिपा हुआ था। और अब ये बोलता है कि दो दिन पहले ही हमने वो किंग को सेक्ट से निकाल दिया था, क्योंकि उसने जो भी किया ये उसका मकसद था, हमारे डेविल कलेक्शन सेक्ट का नहीं था। उसे नहीं पता था कि आप जो हो, आप एक्सीलेंसी, आप तो गॉड सेक्ट के हो। ये उसकी गलती है कि वो मारा गया। वांगलिंग भी समझ रहा था कि जितना मिस्टीरियस एक्ट करूंगा उतना मैं मिस्टीरियस दिखूंगा गॉड सेक्ट के जैसा। और ये रैंक सिक्स वाले जो सेक्ट है इनकी वैसे भी फटती है। और ये मिडिल एज मैन वांगलिंग को बहुत सारे पिल देता है रैंक सेवन के, soul parting death pills, total छियालीस थे। और ये फिर कुछ रैंक एट के भी वही डेथ पिल्स देता है, टोटल नौ। वांगलिंग बोलता है कि मैं तुम लोगों के पीछे नहीं पड़ूंगा, लेकिन जो तुम अभी दे रहे हो मुझे कंपनसेट करने के लिए वो अभी काफ़ी नहीं है। और भाई वांगलिंग पहले से भी वर्मिलियन बर्ड का डिवाइन एम्परर था, और फिलहाल ये बंदा दो देता है रैंक टेन के पिल्स और बोलता है ये मेरे लिमिट है। और वांगलिंग अभी रुकता नहीं कि वो किंग ने बहुत सारे पिल्स का दाम बढ़ा दिया ताकि मैं उस ट्रेजर को ना ले पाऊँ। मिडिल एज मैन एक बैग निकालते हैं और वांगलिंग को दे देते हैं। उसके बाद वांगलिंग यहाँ से निकल जाता है। अब वांगलिंग के जाने के बाद इस बंदे का गुस्सा देखने लायक था, इसका चेहरा अगली हो जाता है कि वो किंग मैंने तुम्हें बोला था कि इस बंदे को प्रोवोक मत करना, और तुम्हें क्या पता था कि ये बंदा कहाँ का है, ये गॉड सेक्ट का है। इधर ली कियानमे को दिखाया जाता है जो कि एक पहाड़ के एकदम पीक पर बैठी हुई थी और कुछ सोच रही थी और कहती है गॉड सेक्ट, और बोलती है मतलब इसे तो बहुत सारी चीजें पता थी ना, क्योंकि गॉड सेक्ट भी रैंक नाइन रीजन में ही है कि यार बहुत कम ही कोर डिसाइपल्स होते हैं जो गॉड सेक्ट के बाहर निकलते हैं, और वही लोग बस वॉर गॉड स्पिरिट को यूज कर सकते हैं। और ये फिर सोचते हैं इस बंदे का जो पहला अटैक था, जो वांगलिंग ने वो जो पहला पाम अटैक किया था, वो स्पेस के ऑरा को कंट्रोल कर पा रहा था, ओरिजिन एनर्जी को, वो भी खतरनाक था। वो ऐसा लग रहा था स्लीव इम्प्रिंट के जैसा है। इधर वांगलिंग इस साइड की तरफ ही मूव करता है, जो कि सिटी आधी बर्बाद हो चुकी थी, और वांगलिंग देखता है बहुत सारे कल्टीवेटर्स इसी की तरफ देख रहे थे और सभी के अंदर एक डर था, और बहुत सारे लोग वांगलिंग को ग्रीट करने आते हैं। एशन पाइन भी स्माइल देते हैं, मानो ये बात करना चाहते हो, बट वांगलिंग फिलहाल उतना भाव नहीं देता है, यहाँ से निकल जाता है। अब ये देख रहा था इसके पास बहुत सारे ट्रेजर्स आ चुके थे, वोकिंग का पूरा स्टोरेज स्पेस का जो भी सामान था इसे मिल चुका था, रेड फेदर भी इसे मिल ही चुका था। और जैसे ही रेड फेदर को निकालता है, उस लाल पंख को, जो फायर और ओरिजिन एनर्जी है उस पंख के अंदर और जो इसके अंदर, वो रेजोनेट करने लगती है, मतलब सेम वाइब्रेशन पे मानो वाइब्रेट कर रही थी। और वांगलिंग सोचता है अगर मैं थर्ड अवेकनिंग जा पाया वर्मिलियन बर्ड का तो मेरे पावर और स्ट्रांग हो जाएंगे, लेकिन एक पंख से कुछ नहीं होगा। फाइनली जो पंख के अंदर फ्लेम था वो वांगलिंग के लेफ्ट आई में एंटर कर जाता है और वांगलिंग के आसपास सी ऑफ फ्लेम्स की ऑरा बन जाती है, और इसे ये एब्जॉर्ब कर चुका था। और ये सोचता है अब वैसे भी मेरा नाम सही चल रहा है, गॉड सेक्ट के नाम पे मैं कुछ कर सकता हूँ। बहुत सारे लोग इससे मिलने खुद आते हैं, एशन पाइन वगैरह भी। हालांकि कुछ लोग अभी भी इसे नहीं मानते थे गॉड सेक्ट का, मतलब वो श्योर नहीं थे बस, क्योंकि इनके पास गॉड सेक्ट का ज़्यादा इन्फॉर्मेशन था भी नहीं। अब डाओ सेक्ट के जो डाओ स्पेल सेक्ट के बंदे थे वो भी इससे मिलने आते हैं, और जो ओल्ड मैन थे जिन्होंने इस पंक को भेजा था वो भी आते हैं, और ये भी जानते थे ये खुद निर्वाणा शैटर के अर्ली फेज में थे, और जो बंदा वोकिंग मरा था सेम लेवल पर था, तो इन्हें पता ही था। और ये अपना नाम बताते हैं, इनका नाम डू डे था, और ये रोग कल्टीवेटर है, मतलब कोई सेक्ट नहीं है। और वांगलिंग स्माइल करता है कि आपके लिए तो सही है कि आपको रोकने के लिए कोई बादल नहीं है, आप इंडिपेंडेंट हो, मुझे भी ऐसी लाइफ चाहिए रहती है। और ये बताते हैं कि मैं यहाँ पर इसलिए आया था क्योंकि मेरे ओल्ड फ्रेंड ने मुझे इन्वाइट किया था, दो दिन बाद मैं यहाँ से चला जाऊँगा, और अगर आप रैंक सिक्स के रीजन में फ्यूचर में आते हो तो आप मुझसे मिलने आ सकते हो। मतलब ये अपना एड्रेस वगैरह देते हैं, क्योंकि फिलहाल शायद ये रैंक फाइव या रैंक फोर का रीज़न ही है। बट वांगलिंग इनकी तरफ देख रहा था, ओल्ड मैन भी समझते हैं, तो बोलते कि आप कुछ भी पूछ सकते हो। और वांगलिंग बोलता है आपको ये वर्मिलियन बर्ड का फेदर मिला कहाँ से? अब ये बताते हैं कि ये वाइल्ड कॉन्टिनेंट जो है रैंक सिक्स वाले रीजन में, हर एक कॉन्टिनेंट में अपने वाइल्ड कॉन्टिनेंट होते ही हैं, मतलब जहाँ बीस्ट वगैरह रहते, तो वहाँ इन्हें मिला था एक्सीडेंटली। वहाँ पर बहुत सारे बीस्ट हैं जिनको जिनके पास फायर कंट्रोल अच्छा है, काफ़ी खतरनाक जगह है। और ये एक जेड देते हैं जिसमें वहाँ का इन्फॉर्मेशन था, और ये बताते मैं ज़्यादा अंदर इसलिए नहीं गया क्योंकि वहाँ पर रैंक इलेवन का भी बीस्ट है। ये थोड़ा और बात करते हैं, फिर ओल्ड मैन चले जाते हैं। और इन दो दिन और बीतते हैं, वांगलिंग इधर अफवाह फैला देता है, न्यूज़ मतलब कि उसे स्टार मैप चाहिए, और पूरे जो सिटी में स्टार मैप थे एशन पाइन उसे इकट्ठा कर लेते और वांगलिंग के पास जाते हैं। बट ये बताते हैं वांगलिंग को इसमें बहुत सारे फॉल्स इन्फॉर्मेशन भी हो सकते हैं, तो कितना एक्यूरेट है मुझे भी नहीं पता, तो आपको खुद ध्यान से देखना पड़ेगा। वांगलिंग इन्हें थैंक्स बोलता है कि आपने मेरा अच्छा खासा काम कर दिया। अब एशन पाइन बोलते हैं कि क्या आप वो कल वाला ऑक्शन अटेंड कर रहे हो? वांगलिंग बोलते हैं एशन पाइन आपको जो भी कहना है आप कह सकते हैं। अब एशन पाइन कहते हैं कि मुझे एक सीक्रेट जगह पता है जहां पर आप इंटरेस्टेड हो सकते हो, और ये एक जेड टोकन वांगलिंग को देता है कि वांगलिंग का एक्सप्रेशन बदलेगा। वांगलिंग देखता है बट एकदम नॉर्मल रिएक्ट करता है। एशन पाइन को समझ में नहीं आता है। और फाइनली एशन पाइन बोलते हैं कि मैं छोटे में बात बताता हूँ, वैसे भी आपको ओरिजिन क्रिस्टल चाहिए, तो अगर आप मुझे उस जगह पर जाने में मदद कर दो तो मैं आपको बदले में दस हजार ओरिजिन क्रिस्टल्स रिवॉर्ड के रूप में दूंगा। रूम शांत था, वांगलिंग सोच रहा था। वांगलिंग थोड़ी देर बाद बोलता है मुझे बीस हजार ओरिजिन क्रिस्टल चाहिए और दस हजार तुरंत चाहिए। एशन पाइन मान जाते हैं और बोलते हैं कि कल के ऑक्शन के बाद मैं आपको डिलीवर कर दूंगा, फिर हम निकलेंगे यहाँ से। पर यहाँ से निकलने के बाद एशन पाइन जो पहले वो फेक स्माइल दे रहा था, अंदर से गुस्सा दिखाता है कि यार गॉड सेक्ट वालों के पास ओरिजिन क्रिस्टल्स नहीं होगा, मैं ये मान ही नहीं सकता, ये बंदा कुछ और है, मुझे भी क्या करना है, ये कहीं का हो, बस मैं उस जगह पे एंटर कर जाऊं तो मेरा कल्टीवेशन बढ़ जाएगा, फिर मैं इसे बताता हूँ, क्योंकि इस चीज़ के लिए बंदा हजार सालों से प्लान कर रहा है। तो स्टोरी यहीं समाप्त करते हैं, मिलते फिर शाम में एक नए Video के साथ।